Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ पकौड़े वाली कढ़ी। आपने कई बार देखा होगा कि हमारी कढ़ी फट जाती है, उसका क्या कारण है मैं आपको बताऊंगी। चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं। मैंने सामग्री में लिया है 500 ग्राम हमारा दही है, जिसको जार में फेंट लेंगे, छाछ बना लेंगे। और एक कटोरी कुकिंग ऑयल है पकौड़ा बनाने के लिए और कढ़ी में तड़का लगाने के लिए। आधी छोटी चम्मच मेथी दाना है, हींग, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच राई ली है, करी पत्ते लिए हैं तड़का लगाने के लिए, डेढ़ चम्मच नमक है, पाँच से छः लाल मिर्च ली है और दो छोटा चम्मच साबुत धनिया लिया है, अदरक, लहसुन, इन सब का पेस्ट बनाएंगे कढ़ी में डालने के लिए। हम आज पिसा हुआ पेस्ट डालेंगे कढ़ी में। चलिए तो सबसे पहले हम दही को फेंट लेंगे। दही अच्छे से फिट गया है, छाछ बन गया है। जब भी आप कढ़ी बनाएं तो सबसे पहले दही का टेस्ट कर लें कि खट्टा तो नहीं है ज़्यादा, तो आप फिर उसके हिसाब से पानी डालिए। दही से जो हमने छाछ बनाया है वो ज़्यादा खट्टी नहीं है, नॉर्मल है, जितना हमें चाहिए है कढ़ी के लिए उतना है। अब हम इसमें दो गिलास पानी ऐड कर देंगे छाछ में। आप चाहें तो दही की जगह पैकेट वाला छाछ ले सकते हैं। उसके बाद हम बेसन फेंट लेंगे कढ़ी के लिए और पकौड़े के लिए। अगर दही अच्छे से नहीं फिटा हो तो कढ़ी के फटने के चांस ज़्यादा हो जाते हैं। इस चम्मच से मैं तीन चम्मच बेसन लूँगी कढ़ी में डालने के लिए और बाकी पकौड़े बनाने के लिए। अब हम इसमें पानी डाल देते हैं। पानी धीरे धीरे डालना है हमें और फेंटेंगे, तब तक फेंटना है जब तक ये इनकी गुठलियाँ निकल ना जाए अच्छे से। बेसन फिट गया है। अब हम इसमें छाछ डाल देंगे। पकौड़े बनाने के लिए बेसन को घोल के रख देंगे। तीन चम्मच बेसन है। के पकौड़े बनाते टाइम हींग जरूर डालिए। हींग से पकौड़े अच्छे सॉफ्ट बनते हैं, अच्छे से फूलते हैं। थोड़ी सी हल्दी डाल लेंगे कलर के लिए। आधा छोटा चम्मच से भी कम नमक डालेंगे। लाल मिर्च डाल देंगे। फेंटते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते जाएंगे।
पकौड़े के लिए बेसन ना ज़्यादा पतला रखना है और ना ज़्यादा गाढ़ा, इस टाइप से रखना है। और 15-20 मिनट के लिए बेसन को फूलने के लिए रख देते हैं, जिससे कि फूल जाएगा तो अच्छे से पकौड़ियाँ बनेंगी। कढ़ी बनाने के लिए मैंने स्टील का बर्तन लिया है, इसमें कढ़ी बहुत अच्छी बनती है। एक छोटा चम्मच ऑयल डाल देंगे, गरम होने के लिए रख देते हैं। गरम हो गया है। सबसे पहले हम हींग डालेंगे। हींग के बाद आधा छोटा चम्मच मेथी दाना और चला देंगे। साथ में आठ से दस करी पत्ता डाल देंगे। खाना सिक गए हैं, गैस बंद कर देते हैं और जो छाछ लिया था वो डाल देते हैं। जो हमने बेसन फेंटा था वो भी डाल देंगे। हल्दी डालेंगे आधा छोटी चम्मच, नमक एक चम्मच। छाछ में नमक आप पहले ही डाल दीजिए, अगर आप बीच में डालेंगी तो कढ़ी फटने के चांस ज़्यादा रहते हैं। कर देंगे, गैस ऑन कर देते हैं और अब हम कढ़ी को चलाएंगे। कढ़ी में थोड़ा पानी और कम लग रहा है तो हम आधा गिलास और ऐड कर देंगे। कढ़ी को मैंने मीडियम फ्लेम पर रखा है अभी उबलने के लिए। हमें कढ़ी को तब तक चलाना है जब तक उबाल ना आ जाए। अगर हम कढ़ी को नहीं चलाते हैं तो कढ़ी फट जाती है। जब तक उबाल आएगा तब तक आपको कढ़ी ऐसे ही चलाते रहना है। कढ़ी में उबाल आ गया है। अब हम कढ़ी में छोटी सी कटोरी डालेंगे। मेरी मम्मी घर पर कटोरी डाल देती हैं। कटोरी डालने से कढ़ी बीच में भी कभी नहीं फटेगी। कढ़ी को हमें स्लो फ्लेम पर पकाना है। कढ़ी स्लो फ्लेम पर पकेगी तो टेस्ट भी और अच्छा आएगा। हमारी कढ़ी पक रही है। दूसरी साइड हम पकौड़े निकाल लेते हैं। ऑयल डाल देते हैं। हमारा गरम हो गया है। आप चाहें तो चम्मच से निकाल लीजिए पकौड़ों को, पर मैं हाथ का यूज़ करती हूँ। छोटी छोटी साइज़ की पकौड़ियाँ निकालनी है। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखना है। अब हम पकौड़ियाँ पलट देंगे। दोनों साइड से अच्छे से सिक गए हैं। अब हम प्लेट में निकाल लेंगे।
इस तरह हम सारे पकौड़े बना लेंगे। सारे पकौड़े बन गए हैं। बीच बीच में कढ़ी को चलाते रहिए। अब हम मसाले पीसेंगे। बाद में हम खड़े मसाले डाल देंगे। धनिया, मिर्ची, अदरक, लहसुन। मसाला पीसते टाइम थोड़ा सा हल्का पानी डाल देंगे। मसाला चेक करते हैं। अभी मसाले में थोड़ा और पानी ऐड कर देंगे। छोटी चम्मच पानी और डाल देंगे। अब फिर से पीसेंगे। मसाला हमारा अच्छे से पिस गया है। ये देखिए, जो सिलबट्टे पे मसाला बनता है उस टाइप का हमारा मसाला पिस गया है। मसाला पीसते टाइम अगर पानी कम लगता है तो थोड़ा और अपने हिसाब से डाल दीजिए। कढ़ी को पकते हुए आधा घंटे से ज़्यादा समय हो गया है। मैंने स्लो फ्लेम पर पकाया है और हमारी कढ़ी बहुत अच्छी पक गई है। अब हम यहाँ पर पिसे हुए मसाले डाल देंगे। जो कढ़ी में कटोरी डाली थी वो हम निकाल देंगे। इसके बाद मसाले डाल देंगे। मसाला डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। कढ़ी को अभी हमने मीडियम फ्लेम पर कर लिया है। कढ़ी को मसाला डालने के बाद दो तीन मिनट और चलाना है। तीन मिनट हो गए हैं कढ़ी को उबलते। अब हम यहाँ पर पकौड़े डाल, पकौड़े मैंने डाल दिए हैं और गैस को बंद कर दिया है। तड़का लगाएँगे अब हम। ऑयल डाल देंगे तड़का लगाने के लिए। गरम हो गया है, राई डाल देंगे, लाल मिर्ची डाल देंगे, कड़ी पत्ते लास्ट में डालेंगे। तड़का बन गया है, कढ़ी में डाल देते हैं। कढ़ी हमारी बन के तैयार हो गई है। कढ़ी को आप चपाती, चावल, तली हुई रोटी के साथ खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। कढ़ी बनाते टाइम कुछ बेसिक चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि दही को अच्छे से फेंटना है और दूसरा आप लगातार चलाएँगे तो कढ़ी आपकी कभी नहीं फटेगी। कढ़ी में आपको साबुत मसाले का पेस्ट बना के कढ़ी में डालनी है, साबुत धनिया और लाल मिर्च, अदरक, लहसुन। लहसुन अगर नहीं खाते तो नहीं डालिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.